Good morning everyone dear student, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Bansal Academy के ऊपर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूं। स्टूडेंट, बहुत जल्द आपकी पंजाब कोऑपरेटिव बैंक की जो है नोटिफिकेशन आ सकती है। आप ये कह सकते हैं कि सीएम ने इस डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसीज अनाउंस की हैं। और स्टूडेंट्स, बहुत जल्द आपका P triple S B clerk की नोटिफिकेशन आउट हो सकती है। बहुत पहले से इसकी भी वैकेंसीज डिक्लेयर हो चुकी हैं। IT department की डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन में क्लरिकल डिपार्टमेंट्स की। और स्टूडेंट्स, आपका ऑलरेडी आईबीपीएस क्लर्क और एसबीआई पीओ आउट हुआ पड़ा है, ठीक है। जो बच्चे इनकी प्रिपरेशन कर रहे हैं जल्दी से फॉर्म अप्लाई कर दें, और जो बच्चे अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, वो हमारे साथ जुड़े रहें ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। जैसा कि मैं आपको बताता हूं कि स्टूडेंट्स, हमने करंट अफेयर को एक लिमिटेड टाइम देना है। डेली बेसिस पे आप हमसे जुड़े रहिए और डेली बेसिस पे आप रोज़ के सिर्फ पंद्रह, दस पंद्रह मिनट भी दे दीजिए तो इट्स सफिशेंट। तो ये सफिशेंट होगा स्टूडेंट्स कि आप डेली बेसिस पे करंट अफेयर कर रहे हैं, क्योंकि पूरे महीने के एक साथ करंट अफेयर करना ईजी नहीं होता। आप पूरे महीने के दो तीन घंटे लगा के, तीन घंटे या चार घंटे लगा के करंट अफेयर कर लेंगे और उनको लंबे समय के लिए याद रख लेंगे, ये पॉसिबल नहीं होगा। तो स्टूडेंट्स, आप जिस भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहली जो न्यूज़ है students, very very important, China launch first solar observation satellite. तो यहाँ पर चीन ने पहला अपना सोलर ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट लॉन्च किया है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि चाइना ऑलरेडी अपनी कंट्री में आर्टिफिशियल सन और आर्टिफिशियल मून बना चुका है। तो मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स, जो चाइना ने आर्टिफिशियल सन बनाया है वो उसका जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो वो आप कह सकते हैं कुछ सेकंड के लिए उसका मैक्सिमम टेम्परेचर आप इमेजिन नहीं कर सकते कितना गया होगा। आपको थोड़ा सा मैं डिटेल समझाता हूँ कि जो सन होता है स्टूडेंट्स, सन का जो कोर टेम्परेचर है वो है लगभग लगभग डेढ़ लाख डिग्री सेल्सियस, ठीक है जी। सन का जो कोर टेम्परेचर है, सन के आपको पता है एक सरफेस टेम्परेचर होता है, सरफेस टेम्परेचर सन का है 6000 डिग्री सेल्सियस। ये क्वेश्चन आपका आरआरबी में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है, रेलवे में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है जी। और जो सन का जो कोर टेम्परेचर होता है स्टूडेंट, सन का कोर टेम्परेचर है लगभग लगभग डेढ़ लाख डिग्री सेल्सियस, डेढ़ लाख डिग्री सेल्सियस, ठीक है जी, एक लाख पचास हज़ार डिग्री सेल्सियस। अब आप सोच नहीं सकते हैं, इमेजिन नहीं कर सकते हैं कि जो चाइना ने जो रिएक्टर बनाया, जो सोलर आप कह सकते हैं कि आर्टिफिशियल सन बनाया है, उसका टेम्परेचर कितना जा सकता है मैक्सिमम। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि उसका जो टेम्परेचर गया था वो गया था 16 मिलियन डिग्री सेल्सियस तक। तो चाइना ने मतलब कि ये क्या कहेंगे इसको, कमाल से भी बहुत बहुत ज़्यादा कमाल, ठीक है जी। डेढ़ लाख डिग्री सेल्सियस कहाँ, जो ओरिजिनल आप कहेंगे जो रियल में जो सन है, ठीक है जी, उसका कोर टेम्परेचर डेढ़ लाख डिग्री सेल्सियस, और जो चाइना ने आर्टिफिशियल सन बनाया है उसका जो टेम्परेचर पहुंचा, मैक्सिमम टेम्परेचर कुछ सेकंड के लिए रहा 16 मिलियन, 16 मिलियन कितना हो गया, 160 लाख डिग्री सेल्सियस। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी ज़्यादा एनर्जी जो है वो क्रिएट कर रहा होगा, ठीक है। और ये बेसिकली बनाया क्यों है, आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल होगा कि आखिरकार चाइना ने बनाया क्यों है। तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स, आर्टिफिशियल सन और आर्टिफिशियल मून बनाने के पीछे कॉन्सेप्ट है कि बहुत सारी प्लेसेस पे, जैसे मान लीजिए कहीं पे अंधेरा हो गया, रात हो गई है, ठीक है, तो रात को भी वहाँ पर रोशनी प्रोवाइड करके, लाइट प्रोवाइड करके, एनर्जी प्रोवाइड करके वहाँ पर आप कह सकते हैं कि उन प्लेसेस को वर्किंग बनाया जा सके, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों में इन उपकरणों का यूज़ किया जा सके। तो यहाँ पर जो न्यूज़ निकल के आई है कि चाइना ने जो है अपना पहला ऐसा first solar observation satellite launch किया है by a Long March two D rocket, ठीक है। किसके द्वारा? March two D rocket from the Tianyuan satellite launch centre in northern Shaanxi province, ठीक है जी। अब क्वेश्चन आ जाएगा कि ये जो चाइना ने सैटेलाइट लॉन्च किया है इसका वेट कितना है? अप्रॉक्सीमेट वेट है स्टूडेंट्स 550 केजी, ठीक है। और इसका नाम क्या है? It's a Shihi X I. Students इसको आप प्रोनाउंस करोगे she, she ही, ठीक है जी। कुछ लोग इसको 11 पढ़ देंगे, कुछ लोग इसको जाई पढ़ देंगे, ठीक है। शी जो आप समझ सकते हैं चाइनीज़ लैंग्वेज का वर्ड है, शी जैसे शाओमी है, ठीक है, सिंपल सी वर्ड है। Shihe satellite will monitor the sun for three years. तो मतलब कि आप ये मान के चल सकते हैं कि ये जो सैटेलाइट बनाया है ये सूर्य के इर्द गिर्द जो है चक्कर लगाएगा, मॉनिटर करेगा सूर्य को लगभग, सन को लगभग तीन सालों के लिए, और सन की डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स, ठीक है जी, उसकी आउटर लेयर, उसकी इनर शेल, मतलब सन है क्या, और ज़्यादा पास से और ज़्यादा करीब से जाकर उसको जानने का तरीका। सबको पता है आग का गोला है, ठीक है जी, हाइड्रोजन हीलियम इन गैसों से बना हुआ है, आग का गोला है, sun is a kind of star, ये तो बेसिक अभी तक सबको पता है। लेकिन चाइना इससे भी बियॉन्ड जाके सूर्य, पता नहीं सूर्य में से क्या खोजने पे लगा हुआ है, ठीक है जी। और इसके बाद आप ये कह सकते हैं कि चाइना ऑलरेडी सुपर पावर तो है ही, लेकिन इसके बाद चाइना का जो नाम है वो और भी ज़्यादा टॉप पर पहुंच जाएगा, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जो कंट्री जो है रिसर्च वर्क पे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे इतना ज़्यादा जो सीरियस है, ठीक है जी, तो वो ऑलरेडी वो डेवलप्ड कंट्री में से वो पावरफुल नेशन बनने की बिल्कुल बाउंड्री लाइन पे, ठीक है। तो अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है, until now China has had a solar monitoring network on the ground, however it did not access the optical data outside the atmosphere. So Shihe satellite, the first solar observation satellite by China, will aid the country to fill that gap. तो आप ये समझ सकते हैं कि चाइना जो है एडवांस लेवल पे पहुंच चुका है। सूर्य के पास अभी तक चंद्रमा पे पहुंचे थे सब, ठीक है जी, तो चीन यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पे है। तो चलिए नेक्स्ट जो न्यूज़ है स्टूडेंट्स वो है India likely to host in personal NIA, national security adviser, ठीक है, NIA level talk on Afghanistan, Pakistan also invited. तो यहाँ पर स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है, जो एनआईए चीफ हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र चीफ हैं अजीत डोभाल, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कौन एनआईए के चीफ हैं, कौन बीएसएफ के चीफ हैं, कौन कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है। तो ये आपने एक लिस्ट बनानी है, ठीक है, चाहे आप हाथ से लिख के बनाएं, चाहे आप इनके स्क्रीनशॉट रखें, लेकिन ये आपने डेली पर्पस पे इन चीज़ों को पढ़ना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। तो India is likely to host an in person national security adviser level regional conference in New Delhi on Afghanistan in November 2021. Pakistan will also be invited for the meeting. अब यहाँ पर कारण क्या है, देखिए आप सब जानते हैं कि अफ़गानिस्तान को तालिबान ने कैप्चर कर लिया है और तालिबान के कैप्चर करने के बाद इंडिया की जो ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट्स हैं अफ़गानिस्तान में, या बहुत सारे इंडियंस का ट्रेड है, हमारी कंट्री का ट्रेड है अफ़गानिस्तान के साथ, वो चीज़ें जो हैं इससे इफ़ेक्ट हो रही हैं। सेकेंड थिंग स्टूडेंट्स की हम देख रहे हैं कि बहुत बड़े लेवल पे हमारी जो जम्मू एंड कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी बन चुका है, पहले स्टेट था अब यूटी है, वहाँ पर सिविलियंस के ऊपर बहुत सारे अटैक्स हो रहे हैं बाय टेररिस्ट्स। तो बहुत सारे टेररिस्ट, मतलब बहुत सारे सिविलियंस पिछले कुछ आठ दस दिनों में ही बहुत सारे सिविलियंस को मार दिया है, ठीक है, टेररिस्ट ने, ब्रूटल अटैक हुए हैं लोगों के ऊपर, डिफेंस पर्सनस के ऊपर। तो इन चीज़ों को देखते हुए एक जो सिक्योरिटी एडवाइज़र होते हैं, ठीक है जी, जैसे कि जो अजीत डोभाल हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं इस पद पे, तो ये उनकी जिम्मेवारी होती है, ठीक है, कि अपने पड़ोसी देशों के साथ जो उनके कंट्री के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होंगे उनके साथ एक बाईलैटरल टॉक करें, ठीक है, एक जो भी प्रॉब्लम है बातों से उनको सुलझाया जा सके, ठीक है, एक बाईलैटरल टॉक से उन चीज़ों को आप कह सकते हैं कि सॉल्व करके ये इश्यूज़ को ख़त्म किया जा सके। तो ये जो है अफ़गानिस्तान के मुद्दे के ऊपर जो है एनआईए जो चीफ हैं अजीत डोभाल जी, ठीक है, उनके द्वारा मीटिंग रखी जाएगी। तो ये जो है पहले ही प्रेस रिलीज़ हो चुकी है नोट, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बता दिया, तो ये कुछ आपने अपने ऐसे नोट्स बनाने हैं, वो आपको एग्ज़ाम टाइम पे हेल्प करेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम पर्पज़ से एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए आगे नेक्स्ट जो न्यूज़ है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे जो न्यूज़ निकल के आई है, Kochi declared as a dementia friendly city. अब स्टूडेंट्स ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Kerala chief minister Pinarayi Vijayan declare Kochi as a dementia, dementia friendly city. अब डिमेंटिया होता ही क्या है भाई, जैसे कि आप कह सकते हैं जो लोग मेंटली अपसेट या फिर किसी भी प्रकार से कोई दिमागी रूप से बीमार आप बोल सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कि लोगों को कोई मेंटल ट्रॉमा या ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इन चीज़ों से कोची शहर जो है केरला का वो एक डिमेंटिया फ्रेंडली सिटी बन चुका है, जहाँ पर मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव चलाया था उद्बोधन प्रोजेक्ट। अब ये क्वेश्चन घुमा के पूछा जा सकता है, Udbodhan project that aims to improve the living condition of people who have dementia. अब ऐसी कोई भी सिचुएशन मान लीजिए आज की डेट में हर पर्सन को कोई ना कोई लेवल पे मेंटल ट्रॉमा है, कोई ना कोई लेवल पे पर्सन, अ, किसी, किसी भी चीज़ से ग्रस्त है आप कह सकते हैं, या कह सकते हैं कि बहुत सारे लोगों को स्टूडेंट्स, अ, हर स्टेज पे किसी ना किसी लेवल का कोई, अ, डिप्रेशन रहता है, ठीक है जी। तो उन चीज़ों को टैकल करने के लिए यहाँ पर केरला गवर्नमेंट ने जो प्रोजेक्ट चलाया Udbodhan project, very very important, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। तो केरला गवर्नमेंट ने चलाया, कोची को डिक्लेयर कर दिया है dementia friendly city. So Kerala chief minister Pinarayi, Pinarayi Vijayan declare Kochi as a dementia free friendly city while inaugurating a dementia friendly district program called Udbodhan on October 16, 2021. Udbodhan is a project by the neurosciences. हाँ जी, यहाँ पर स्टूडेंट्स टर्म आई है एक न्यूरोलॉजी। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है न्यूरोलॉजी किससे जुड़ा हुआ है, तो ये हमारे नर्वस सिस्टम, हमारे दिमाग से, हमारी ब्रेन की स्टडी से, न्यूरोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ ब्रेन। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। न्यूरोसाइंसेस से के जो प्रोजेक्ट हैं उद्बोधन, उद्बोधन उससे ये जुड़ा हुआ प्रोजेक्ट है, ठीक है जी। Department of the Kochi university of sciences and technology, Ernakulam district administration and Kochi municipal corporation, उनके द्वारा चलाया गया इनिशिएटिव। और यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि उद्बोधन प्रोजेक्ट क्या है, ठीक है, डिमेंटिया फ्रेंडली सिटी कौन सी है, क्वेश्चन एग्जाम में इस तरीके से पूछे जा सकते हैं। तो chief minister inaugurate the first phase of this project, ठीक है। उद्बोधन प्रोजेक्ट क्या है ये आपको पता होना चाहिए। तो इसके लिए जो है जगह जगह like dementia clinics, Home care system government provide करा रही है। तो मतलब केरला ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए कि मेडिकल सर्विसेज में बहुत बढ़िया है, ठीक है, बहुत एडवांस है इंडिया के बाकी स्टेट्स से। तो वहाँ की गवर्नमेंट इन चीज़ों के बारे में सोच रही है। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि हर स्टेज में ये नहीं है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई पर्सन ओल्ड एज हो चुका है या कोई पर्सन एक एक टाइम के बाद जैसे आप कह सकते हो कि मेंटली अपसेट होने लग गया है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। आज की डेट में हर स्टेज पे, हर लेवल पे किसी को कोई एडिक्शन है वो भी मेंटली आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा डेफिनेटली होगा ही होगा, ठीक है। किसी को एडिक्शन है मोबाइल फ़ोन का, किसी को एडिक्शन है कोई किसी और चीज़ का, ठीक है, तो कोई ना कोई ऐसा मेंटल ट्रॉमा जो होता है, उन चीज़ों को टैकल करने के लिए गवर्नमेंट ने ये उद्बोधन प्रोजेक्ट चलाया। इसके की ऑब्जेक्टिव क्या हैं students? So the project aims to create awareness about the rising condition of dementia people and the aim to improve the living condition of people who have dementia. ठीक है जी, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपको पता होनी चाहिए। Next is very very important, इस न्यूज़ पे स्टार लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ये मान के चलिए कि एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है और ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है जी, यकीन मान के चलिए स्टूडेंट्स, ऐसे क्वेश्चन ही एग्जाम में पूछे जाते हैं। Prime Minister Modi to inaugurate the Kushinagar International Airport on October twenty. All you need to knows about this. आपको इन न्यूज़ के बारे में स्टूडेंट्स यहीं से एग्ज़ाम पूछे जाते हैं। आप अगर गहराई में अध्ययन करेंगे, इन चीज़ों को अगर अच्छी तरह से समझेंगे तो ईजिली लॉन्ग टर्म के लिए याद रख सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कुशीनगर कौन सी प्लेस है। कुशीनगर जुड़ी हुई है गौतम बुद्ध से, जो भगवान गौतम बुद्ध थे, ठीक है जी, उनसे जुड़ा हुआ प्लेस है कुशीनगर, ठीक है। Kushinagar International Airport is spread over an area of 590 acres and boasts world class facilities. मतलब कि यहाँ पर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने जा रहा है कुशीनगर में, तो ये मोदी जी का कितना बड़ा इनिशिएटिव है, ठीक है जी, जहाँ पर कि आप कह सकते हैं make in India concept role play होगा, जहाँ पर एक बहुत बड़े लेवल पे लोगों को आप कह सकते हैं एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके दे रही है government. So very very important, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो भी गवर्नमेंट की स्कीम्स होती हैं, पॉलिसीज़ होती हैं उनके ऊपर। कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है जी। So the eight stories state of the art air traffic control A T C tower which has been built at a cost of 17.5 crore has become fully operated at the airport. तो मतलब कि यहाँ पर ATC control जो होता है ना स्टूडेंट्स, बेसिकली जो जितने भी आपके एरोप्लेन्स चलते हैं, एरोप्लेन्स के रूट बने होते हैं, वो सारा का सारा नीचे ATC से कंट्रोल होता है, ठीक है जी। आप कई बार मूवीज़ में देखते हैं या कहीं पे भी देखते हैं न्यूज़ में कि विमान जो है रडार से गायब हो गया, तो वो कैसे पता चलता है? वो ATC से पता चलता है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल से।
सारा ऊपर का जो ट्रैफिक है वो नीचे कंट्रोल होता है, ठीक है जी। रडार में आपस में चीज़ें कनेक्ट रहते हैं जीपीएस वगैरह से। PM Modi will inaugurate the Kushinagar International Airport on October 2021, ठीक है, 20 OCTOBER को ये मोदी जी ने इनिशिएटिव करना है, उद्घाटन करना है, इनॉग्रेट करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। So the event will be attended by the president of Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa. Gotabaya Rajapaksa कौन है? ये प्रेसिडेंट हैं श्रीलंका के, वहाँ पर वो भी पहुँचेंगे, ठीक है जी। 125 मेंबर डेलीगेट्स, अ, फ्रॉम श्रीलंका ये भी आएंगे। तो यहाँ पर जो पीएमओ हैं, ठीक है, उन्होंने एयरपोर्ट कुशीनगर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मतलब ये है कि जहाँ से दुनिया भर के लिए फ़्लाइट्स उड़ती हैं। जैसे आपको पता है आईजीआई एयरपोर्ट है वो इंटरनेशनल है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है वो इंटरनेशनल है, ठीक है जी, राजा सांसी है वो इंटरनेशनल है अमृतसर में, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स, ठीक है जी। तो यहाँ पर कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट मोदी जी ने उद्घाटन कर देना है। तो इससे कि आप ये मेक इन इंडिया का कॉन्सेप्ट है, जैसे कि आप पढ़ रहे हैं मास्टर प्लान पढ़ा आपने लास्ट करंट अफेयर में, तो ये आपस में इंटरलिंक्ड है, ये यहीं से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे ऐसा नहीं है कि एक दिन में आप पूरे महीने के करंट अफेयर कर लेंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सो <clears throat> ये जो मैंने आपको पहले ही बताया था कुशीनगर वो प्लेस है जहाँ पर गौतम बुद्ध जी को महापरिनिर्वाणा प्राप्त हुआ था, site of Tathagata Gautam Buddha Mahaparinirvana, very very important, will inaugurated by the Prime Minister Modi on October 20. So ambassadors of the various countries are to participate in this ceremony of international importance. A special delegation is also arrived from Sri Lanka, keeping in line with Atithi Deva Bhava. Very very important, Atithi Deva Bhava. हाँ जी, necessary preparation should be made for the grand welcome of the foreign guests. चलो ये तो अलग बात हो गई कि मेहमानों का स्वागत करना, अतिथि देव भवा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी वो आपको पता होनी ज़रूरी है, ठीक है जी। तो आई होप स्टूडेंट्स आपको ये सारी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर न्यूज़ समझ में आई होंगी, ठीक है। आप ये पीडीएफ फाइल जाके ज़रूर डाउनलोड करें, Bansal Academy की आप ऐप डाउनलोड करें, ऐप से आप लॉगिन करेंगे, आप इजीली स्टूडेंट्स करंट अफेयर के फाइल्स डाउनलोड करके इजीली पढ़ सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है, अपने फैमिली फ्रेंड्स तक, जो भी बच्चे आपके भाई बहन जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक ज़रूर मैसेज पहुंचाएं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें स्टूडेंट्स, ताकि आपको डेली बेसिस पे करंट अफेयर मिलते रहें, इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहें। सो आई होप आपको क्लास में करंट अफेयर समझ आ गए होंगे, ठीक है। So now we wind up our session, thank you.